हेलो गाइस, नमस्कार। Cricket with Sachin Bora में फिर से एक बार आपका स्वागत है। दोस्तों, Praveen tambe ने 36 साल की उम्र में Cricket खेलना स्टार्ट किया था। MS Dhoni ने 26 साल में किया था। Zahir Khan ने 24 साल में किया था। Umesh Yadav ने 23 साल में किया था। Navdeep saini ने 21 साल में किया था और Varun chakarwary ने 26 साल में स्टार्ट किया था। ये कहना है मेरे बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं उनका कहना है, जिनकी एज 20 के ऊपर जा चुकी है उनका ये कहना है। और एक काफ़ी दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि कितनी एज में आपने Cricket खेलना स्टार्ट करना चाहिए ताकि आपका करियर Internationl तक पहुंच सके, एटलीस्ट Ranji लेवल तक या IPL तक आपका करियर पहुंच सके। कितना एज Ideal है जिससे आप उस लेवल तक पहुंच सकते हो। इस टॉपिक पे मैंने वीडियो बनाया था और बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था, बट वो वीडियो किसी ने भी स्टार्टिंग में देखा, उसके बाद सीधे कमेंट करना शुरू कर दिया और मुझे गालियाँ देनी शुरू कर दी। बहुत सारे लोगों ने बहुत गंदी गंदी गालियाँ भी लिखी उसमें और बताया कि तू हमारा मुराल को अप करने के बजाय हमारे मुराल को डाउन कर रहा है। मुझे पता है कि बहुत सारे जो यंगस्टर हैं जो 20, 22, 24 साल, 25 साल, इवन 30 साल वालों के भी मैसेज आए, वो डिमोटिवेट हुए होंगे, 100% हुए होंगे। सच्चाई कड़वी होती है, ये सत्य है। मेरी बातों पर आपको यकीन बिल्कुल भी नहीं आएगा क्योंकि मैं उस लेवल का प्लेयर नहीं हूँ, लेकिन मेरे को तजुर्बा बहुत ज़्यादा है। अब मैं आपको बताता हूँ, Cricket with Snehal एक Cricket चैनल है जो कि एक स्नेहल प्रधान जो है फॉर्मर इंडियन प्लेयर है वोमेन की, उन्होंने भी अपने एक वीडियो में बताया था कि 20 साल से आगे अगर आपकी एज हो चुकी है तो आप कितने परसेंट सक्सेसफुल हो सकेंगे। आप ये स्क्रीनशॉट देख लीजिए और उनके चैनल में जाके देखिए, उन्होंने भी बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है कि किस उम्र से स्टार्ट करना चाहिए और कहाँ पे जाके आपको सफलता मिलेगी। अब जो आप लोगों ने जो मुझे कमेंट लिखे थे कि भाई Varun chakarwary ने 26 साल में स्टार्ट किया था, दोस्तों आप लोगों को गलत फहमी है। आप लोगों ने कोई ऐसे वीडियो देखे हुए हैं यूट्यूब के अंदर जो लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं अपने व्यूज़ को पाने के लिए। उनको उनका काम है कि भाई कैसे भी झूठ बोल के ऐसी चीज़ें लोगों को दिखाना जिससे उम्मीद जाग जाए। उम्मीद जगाना कोई गलत बात नहीं है। मैंने भी अपने वीडियो में 1% भी गलत नहीं बोला। मैंने ये बोला है कि चाहे आपकी एज कितनी भी हो, चाहे आप 30 साल के हों, 25 के हों, 20 के हों या 18 के हों, आपने cricket Academy एक बार जाना ही जाना है अगर आप आगे बढ़ना चाहते हो तो। पर वो चीज़ मैंने लास्ट में बताई थी जो आप लोगों ने देखी नहीं और आपने सीधे गालियाँ देना शुरू कर दिया। तो अगर आप cricket Academy जाते हैं, आप किसी भी एज के हों, अभी मैंने आप लोगों का टैलेंट देखा नहीं है, आप 20 साल के भी हैं, 26 साल के भी हैं, मुझे पता नहीं आपके अंदर कितना Cricket है, कितनी क्वालिटी आपके अंदर है, कितना पैशन आपके अंदर है, वो मैंने नहीं देखा है। जब तक आप अपनी cricket Academy नहीं जाएंगे किसी नज़दीक में, आप लोगों को पता ही नहीं चलेगा कि मैं कितने गहरे पानी में हूँ। या अगर आपके अंदर बहुत अच्छी क्वालिटी है तब भी पता नहीं चलेगा आपको कि मेरे स-, जितने cricket Academy में प्लेयर हैं मैं उनसे अच्छा हूँ, ये भी पता नहीं चलेगा आपको। तो मेरी ये सजेशन रही थी, उस वीडियो में भी मैंने बताया था, आपने कम से कम 6 महीना या साल भर cricket Academy ज्वाइन करिए।
एक साल के अंदर आपको पूरा कंप्लीट पता चल जाएगा कि आप आगे बढ़ पाओगे या नहीं बढ़ पाओगे। अगर आपके अंदर क्वालिटी होगी तो वहीं पे दिख जाएगी आपको, बिल्कुल आपको और अच्छा बेनिफिट होगा। अगर आपको लग जाएगा कि भाई हम एक साल के अंदर कि भाई ये लोग मेरे से बहुत आगे हैं, फिर भी आपको लगेगा कि मैं और मेहनत करके इनसे आगे पहुंच सकता हूं, तो आप कंटिन्यू रखिए, अदरवाइज़ आप पीछे हट जाइए, क्योंकि आपका कैरियर ख़राब नहीं होगा। मेरा ओवरऑल ये वीडियो बनाने का ये मकसद था कि उस टाइम भी मैंने इसलिए वीडियो बनाया था क्योंकि बहुत सारे बच्चे 25 साल से स्टार्ट करते हैं, जहाँ पर 25 साल में लोग इंटरनेशनल खेलना शुरू कर देते हैं, आप वहाँ पे शुरुआत करते हैं तो बहुत मुश्किल होता है, एक परसेंट चांस होता है। अब जो ये सक्सेस हुए हैं, Varun chakarwary की बात है, MS Dhoni 14 साल में स्टार्ट किया था, Varun chakarwary 13 साल में स्टार्ट किया था, ऐसे Zahir Khan, ऐसे Praveen tambe बचपन से खेलते आ रहे थे। मैंने अपने पिछले वीडियो में ये बताया था कि अगर आपने बचपन से थोड़ा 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 Cricket खेला है तो आपके चांसेस बन सकते हैं 25 साल में भी, 26 साल में भी। अगर आपने बिल्कुल ही Cricket नहीं खेला है तो फिर 100 में से 100% आप नहीं बन सकते। फिर से बता रहा हूँ, चाहे आप डीमोटिवेट हो या कुछ भी हो, ये एक कड़वी सच्चाई है। आप चाहो तो कोशिश कर लो। फिर भी मैं ये बता रहा हूँ, अगर आपके अंदर टैलेंट है, आप जाओ, दिखाओ और आगे बढ़ो। घर में बैठ के आप क्रिकेटर नहीं बन सकते, ये मैंने उस वीडियो में भी बताया था। उसके अलावा जो ये आप कमेंट देते हो ना, MS Dhoni ने इतने में स्टार्ट किया, फलाने ने इतने में स्टार्ट किया, भाई उन्होंने स्टार्ट नहीं किया था, वो उस एज में इंटरनेशनल खेले थे, ना कि उन्होंने स्टार्ट किया था। बचपन से ही उन्होंने Cricket खेलना शुरू कर दिया था, भले कम खेला होगा, ज़्यादा खेला होगा, किसी ने कम किसी ने ज़्यादा, कुछ नेचुरल टैलेंट था, कुछ उनके अंदर पैशन था गेम खेलने का, तब वो वहाँ पे पहुँचे। ऐसा कभी मत बोलो कि उन्होंने 26 साल में स्टार्ट किया था। 26 साल में स्टार्ट करके कोई इंटरनेशनल पहुँच ही नहीं सकता, मैं गारंटी दे सकता हूँ। उन्होंने बहुत बचपन से स्टार्ट किया हुआ है, तब जाके उस लेवल तक पहुँचे। 26 में अगर वो डेब्यू कर रहे हैं तो वो डेब्यू करना या स्टार्ट करना वो दो चीज़ है, जिस चीज़ को आपको गलतफहमी है, तो इस चीज़ से दूर रहिए। फिर भी मैं बता रहा हूँ, आप किसी भी एज के हों, आप एक बार अकेडमी जाइए, आपको पता लग जाएगा। बाकी एक एग्जाम्पल मैंने दिया था, एक बच्चा फर्स्ट क्लास से लेके 12वीं क्लास तक स्कूल जा रहा है और 12वीं के एग्ज़ाम दे रहा है, और आप डायरेक्ट आपने एक से लेके 12 तक पढ़ा ही नहीं और सीधे 12वीं के एग्ज़ाम दे रहे हो, तो आप में और उसमें धरती आसमान का अंतर होगा। ये चीज़ मैंने समझाई थी जो आप लोगों के समझ में नहीं आई। ये डिमोटिवेट करने वाली बात है ही नहीं, ये बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छी बात है अगर समझदार इंसान हो, क्योंकि आपका कैरियर बर्बाद होने से बचेगा, मैं ये चाहता हूँ। अगर फिर भी आपको डाउट है तो अकेडमी ज्वाइन करो, आपके अंदर टैलेंट होगा तो आप किसी भी एज में निकल सकते हैं। बट ये मत बोलिए भाई डीमोटिवेट कर दिया, ये सच्चाई है जो बहुत सारे लोगों को पाचन नहीं हो रही। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी समझ में नहीं आया तो फिर से आप चाहो तो गालियाँ दे सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में कुछ और लेके आएंगे, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।